Assalamu alaikum dear students, how are you all? I hope you all are fine at your home. Take out your smart mathematics book. Today's our objective is recognize unit 10-100. आज हम पढ़ेंगे unit 10 और 100 के बारे में के ये क्या होते हैं, ओके? आपिन चप्ना नमबर 1, Numbers 1 to 1000. The value of right side is called unit. नमबर 9, जो भी value हम right side से शुरू करते हैं लिखना, वो कौन सी होती है? unit. और second number के जो हमारी value होती है, उसका name होता है 10. first का name होता है unit, second का 10. and third जो अब पास नमबर होता है, जो value होती है, उसका name होता है 100. क्या name होता है? 100. unit, 10, 100. अब हमारे पास यहां पर 3 numbers हैं, 6, 4, 9. जो right side पर number है, वो क्या है? 9. तो उसका name होगा unit. second number है 4, तो उसका name होगा 10. और जो third number है 6, उसका name क्या होगा? 100. unit, 10, 100. तो आपको समझ में आ गया, now open page number 9. exercise number 1, match the numberals with the correct number in words. जो आपको हैं पर numbers दी गए हैं, आपने उनको क्या करना है? match करना है, ओके? numerals को आपने number in words के साथ match करना है. The first is 674. अब आपने number in words में चेक करना है, के यहाँ पर 674 कहां लिखा है, उसके साथ आपने pencil से match करना है. उसके बाद exercise 2 करनी है. write the numbers in figures. आपको यहाँ पर numbers in words दी गए हैं. आपने यहाँ पर कैसे लिखना है? figures में लिखना है. अब first क्या है? 80. 80. तो आपने कैसे लिखना है? 80. 80. 80. Second है 312. अब आप इसको लिखेंगे कैसे? इसको आप लिखेंगे 3, 1, 2. 312. आपने यह टू वर्क्स जो आपको दिये गए हैं, यह आपने डन करने हैं. पेज नंबर 9 पर. जब तक के लिए गुडबाई. अलाहाफैस.